Hello everyone, welcome to Always Rise. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं political theory. First of all आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि सिर्फ एक रिवीजन है। I am assuming कि आपने जो है ये सारे टॉपिक्स ऑलरेडी पढ़ लिए हैं एंड ये एक शॉर्ट रिवीजन होगा, ठीक है। तो जैसे कि हमारे Concepts दिए हुए हैं सिलेबस में, liberty, equality, justice, rights, democracy, power and citizenship, ये सारे के सारे जितने भी टॉपिक्स हैं हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। इसमें क्या होगा, what is liberty, बहुत सिंपल सा, बिल्कुल छोटी छोटी चीजें key scholars ऑन Liberty, फिर उनके जो बुक्स हैं Liberty पे, that we will discuss and accordingly हम सारी चीजें डिस्कस करेंगे। तो जितने भी आप टॉपिक्स अभी पढ़ोगे, जो भी आप बुक्स पढ़ोगे, वो सब कहीं ना कहीं जो है प्रीवियस ईयर पेपर में आ भी चुके हैं और अभी आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। तो सबसे पहला है आपका Liberty. तो Liberty क्या होता है? Liberty का मतलब होता है बिना किसी बंदिश के जब आप अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज कर सको, so that is known as liberty. Okay, यानी liberty is the freedom to act without constraint. अब Liberty को दो तरीकों में डिफाइन किया गया है। सबसे पहला है आपका नेगेटिव Liberty, सेकंड है आपका पॉजिटिव Liberty. नेगेटिव Liberty का क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि किसी भी तरीके से आपकी Liberty को एक्सरसाइज करने में किसी भी जो है बाहरी Power का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं है, ठीक है। और इसमें जो है इंटरफेरेंस कब तक नहीं है, जब तक कि आपके एक्शन किसी और को हार्म नहीं कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल इसमें स्टेट का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं रहेगा। सेम आपका पॉजिटिव Liberty, तो पॉजिटिव Liberty का क्या मतलब होता है कि there are people जो लोग अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज नहीं कर पाते हैं। क्यों नहीं एक्सरसाइज कर पाते हैं? क्योंकि उनके पास नेसेसरी रिसोर्सेस नहीं है कि वो अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज कर पाए। तो एक तरीके से कोई दूसरी या बाहरी एंटिटी, फॉर एग्जाम्पल स्टेट जो है इंटरफेयर करेगी ताकि जो है, अ, सामने वाला इंसान है वो अपनी फ्रीडम को एक्सरसाइज करे। तो नेगेटिव Liberty का मतलब होता है absence of interference. Positive, uh, liberty का मतलब होता है टू प्रोवाइड दी एबिलिटी कि कोई अपने बिहाफ पे काम कर सके। So what are the different perspectives on liberty? तो देखिए इस चीज को हमें ध्यान में रखना है। हम अभी जो पढ़ेंगे, ठीक है, कुछ मैं आपको कीवर्ड्स बताऊंगी, यही कीवर्ड्स हम हर जगह यूज करेंगे, तो इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं, लेकिन बाकी बिल्कुल ही धीरे धीरे करेंगे। तो this is like आपका जो ब्लू कलर है that is आपका हाईलाइट करता है पोर्शन को, सिर्फ आपको यही पढ़ना है। For example what is classical liberalism? Classical liberalism का मतलब होता है कि ये इंडिविजुअल Liberty पर ज्यादा फोकस करते हैं एंड ये गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस लिमिटेड रखते हैं। सोशल लिबरलिज्म का क्या मतलब होता है? ये इंडिविजुअल और सोशल Justice दोनों को ही एक तरीके से इंपॉर्टेंस देते हैं और ये बोलते हैं कि जो गवर्नमेंट का रोल है वो होना चाहिए ताकि Equality और अपॉर्चुनिटी सारे सिटीजन्स को मिल सके।
कम्युनिटेरियनिज्म का क्या मतलब होता है? ये एक तरीके से कम्युनिटी पर ज्यादा फोकस होता है और ये बोलते हैं कि अगर कॉमन गुड के लिए या सोसाइटी की वेलबींग के लिए इंडिविजुअल Liberty को थोड़ा कम भी करना पड़े ना तो वो चलेगा। सो, ये थे आपके different perspective. Now what are your key scholars? तो सबसे पहले हैं जॉन लॉके। इनकी जो बुक है, जो आपके रेड कलर है ये इनके वर्क्स का नाम है और जो ब्लू है ये हाईलाइटेड चीजें हैं। सो, इनकी जो बुक है two treatise on the government, एक तरीके से ये बोलते हैं कि natural Rights to life, Liberty and property होती है और गवर्नमेंट का रोल क्या है कि इन राइट को प्रोटेक्ट करे। ये जो है आपका Liberty में भी आएगा, राइट में भी आएगा, क्योंकि यहाँ पे राइट की बात करें तो ये जब हम देखेंगे ना तो आगे राइट में भी जॉन लॉके आएँगे। Then comes आपके रूसो। तो इनके जो वर्क है the social contract, एक तरीके से ये बोलते हैं कि इंडिविजुअल्स को क्या करना चाहिए, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट में आना चाहिए ताकि उनके राइट और इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके। इजाया बर्लिन, इन्होंने जो है टू concept ऑफ Liberty दी थी और इसमें इन्होंने क्या किया था, नेगेटिव Liberty और पॉजिटिव Liberty, यानी दो टाइप की Liberty का डिस्टिंक्शन बताया था जो हम लोगों ने अभी पढ़ा। Now what are the की बुक्स ऑन Liberty जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है? सो, सबसे पहला treatise on human nature by David Hume, two treatise on government by John Locke 1689, ये याद कर लीजिएगा, डेट ऑफ पब्लिकेशन है ये साथ में। The spirit of the laws by Montesquieu 1750, Rights of man by Thomas Paine 1791, on Liberty by J S Mill 1859। ये देखिए, ये जो है ना दोबारा आपके Rights में आएँगे 1689 और Liberty by J S Mill 1859। Capitalism and freedom by Milton Friedman 1962, the open society and its enemies by Karl Popper 1945, ये हम सबको पता है। The right to private property by Murray Rothbard 1962। So these are some important books. Next comes आपकी Equality. सो Equality का क्या मतलब होता है कि स्टेटस में भी, राइट में भी, अपॉर्चुनिटी में भी आप क्या रहो, इक्वल रहो, ठीक है। इसको बहुत तरीके से डिफाइन किया जाता है, जैसे कि Equality ऑफ अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, ठीक है, Equality ऑफ आउटकम होना चाहिए। इसका क्या मतलब होता है कि जो आपके पास रिसोर्सेज है ना वो सबके पास सेम हो। Equality बिफोर लॉ यानी बिना किसी डिस्टिंक्शन के, डिस्क्रिमिनेशन के आप लॉ की नजरों में क्या हो, इक्वल हो। Article 14 of Indian Constitution, equality before law. Different perspectives on equality, सबसे पहला है आपका इगैलिटेरियनिज्म, एक तरीके से सोशल और इकोनॉमिक Equality की बात करते हैं और जैसे कि ये बोलते हैं कि कुछ ऐसे स्टेप्स लेने चाहिए जैसे कि इनइक्वालिटी रिड्यूस हो जाए, जैसे कि प्रोग्रेसिव टैक्सेशन है, सोशल वेलफेयर प्रोग्राम्स है।
लिबर्टेरियनिज्म अभी हम लोगों ने पढ़ा, तो ये क्या करते हैं, इंडिविजुअल Liberty को एम्फेसाइज करते हैं और गवर्नमेंट को रोल के लिमिटेड रखते हैं। कम्युनिटेरियनिज्म अगेन ये सोसाइटी पर ज़्यादा फोकस करते हैं और बोलते हैं कि इंडिविजुअल्स की जो ऑब्लिगेशन है वो सोसाइटी की तरफ ज़्यादा होनी चाहिए, यानी Equality को और जो सोसाइटी की वैल्यूज हैं, नॉर्म्स हैं, उनको बैलेंस करना चाहिए। Key scholars on equality, J S Mill on liberty, individuals should have the greatest possible amount of liberty, यानी एक तरीके से बोलते हैं कि किसी भी तरीके का कोई भी कंस्ट्रेंट नहीं होना चाहिए उनकी Liberty को एक्सरसाइज करने में, ये जे एस मिल बोलते हैं। Friedrich Hayek, the road to serfdom, बार बार ये क्वेश्चन आया है आपके मैच द फॉलोइंग में, देन आपके, अ, स्टेटमेंट्स में, you know publication date के हिसाब से भी आया है। तो ये क्या बोलते हैं कि जो गवर्नमेंट की इंटरवेंशन है इन द इकोनॉमी, वो एक तरीके से सर्फडम की तरह हमें ले जाती है। इनइक्वालिटी री एग्जामिन्ड, ये अमर्त्य सेन का है, ठीक है। और ये बोलते हैं कि जो Equal-, Equality है उसको हम सिर्फ एक तरीके से रिसोर्सेज के बेसिस पर या फिर अपॉर्चुनिटी के बेसिस पर नहीं डिफाइन कर सकते हैं, हमें कैपेबिलिटी के बेसिस पर भी क्या करना चाहिए, उसको डिफाइन करना चाहिए। तो ये कैपेबिलिटीज की बात करते हैं। So what are the key books on liberty, अभी हम लोगों ने पढ़ा था on liberty by J S Mill 1859, याद हो जाना चाहिए था आपको। The road to serfdom by Friedrich Hayek 1944, very very important. Inequality re-examined by Amartya Sen 1980, The Spirit of Leveling by Michael Walzer 1981, The Measures of Equality by Alan Gewirth that is 1990. This book is very very important, The Measures of Equality, क्योंकि अभी तक बहुत कम पूछा गया है एंड मे बी जो है ये आपसे दोबारा पूछा जा सकता है। देन कम्स आपका Justice. तो Justice क्या है, उसको दो भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले आपका डिस्ट्रीब्यूटिव Justice, सेकेंड इज आपका प्रोसीजरल Justice. डिस्ट्रीब्यूटिव Justice का क्या मतलब है कि जो सोसाइटी में लोग रह रहे हैं उनके बीच में किस तरीके से रिसोर्सेज को, अपॉर्चुनिटी को, रिवॉर्ड्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया, तो दैट इज आपका distributive justice. What is procedural justice? तो ये बोलते हैं कि जो हम प्रोसेस यूज कर रहे हैं ना किसी भी डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए या कोई भी डिसीजन लेने के लिए, तो प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, तो दैट इज आपका procedural justice. Now what are the different perspectives on justice? तो सबसे पहले आपका यूटिलिटेरियनिज्म। तो ये तो बोलता है कि भाई हमें क्या करना चाहिए, मैक्सिमाइज करना चाहिए हैप्पीनेस और यूटिलिटी को, ठीक है। तो अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि अगर एक इंसान है, ठीक है, उसके साथ इनजस्टिस हो रहा है, लेकिन 100 लोगों को जो है Justice मिल रहा है, तो हमें 100 लोगों का देखना चाहिए रादर देन एक लोगों का, ठीक है। सो दैट इज आपका यूटिलिटेरियनिज्म। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी, तो ये एक तरीके से अगेन अग्रीमेंट की बात करते हैं, अ, इंडिविजुअल्स के बीच में, ताकि एक सोसाइटी को क्रिएट किया जा सके और ऐसी सोसाइटी जो सभी को फायदा दे।
Rights based approach, इसका क्या मतलब होता है कि इंडिविजुअल Rights को जब तक हम प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तब तक जो है हम फाउंडेशन ऑफ Justice को नहीं बना पाएँगे, यानी Rights को ये फाउंडेशन फॉर Justice देखते हैं। रिस्टोरेटिव Justice का क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि सपोज एक विक्टिम है, एक ऑफेंडर है, ठीक है, उसने कुछ गलत काम किया, तो रिस्टोरेटिव Justice, अ, बोलेगा कि हमें क्या करना चाहिए, इनके बीच के जो रिलेशनशिप है उसको मेंड करना चाहिए, ताकि क्या हो सके, विक्टिम को भी राहत मिल सके कि उसको Justice तो मिली है, लेकिन एज इट्स लाइक कि अब जो है दोबारा उसको उस फियर में नहीं रहना पड़ेगा। तो that is आपका restorative Justice। Now who are the key scholars? सबसे पहले हैं आपके जॉन रॉल्स, ठीक है, अ थियरी ऑफ Justice इनकी वर्क का नाम था, एंड ये एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूटिव Justice जो है प्रपोज करते हैं। तो एक क्वेश्चन आ सकता है कि हु प्रपोजेज डिस्ट्रीब्यूटिव Justice, तो जॉन रॉल्स करते हैं in on the basis of fairness and Equality. Then comes आपके रोनाल्ड डॉकिन, इनकी बुक का नाम है the laws laws empire, और ये बोलते हैं कि जो लॉज है वो मॉरल प्रिंसिपल पर बेस्ड होते हैं। एच एल ए हार्ट, इनकी बुक का नाम है द concept of law, और ये बोलते हैं कि लॉ जो है एक सिस्टम ऑफ रूल्स है जो कि सोसाइटी क्रिएट करती है और स्टेट इन्फोर्स करता है। रॉबर्ट नॉजिक, इनकी बुक का नाम है एनार्की स्टेट एंड यूटोपिया, बार बार क्वेश्चन में आया है, और ये एक तरीके से एनार्किस्ट व्यू ऑफ सोसाइटी को रिप्रेजेंट करते हैं या डिफेंड करते हैं। Then comes आपके जीन हॉम्पटन, इनकी बुक का नाम था the moral foundation of political liberalism, very very important. ये आर्ग्यू करती हैं कि जो पॉलिटिकल लिबरलिज्म है वो Equality और Justice के कमिटमेंट पर बेस होना चाहिए, तो that is आपकी जीन हॉम्पटन या फिर Hampton. Then comes David Miller, इनकी बुक का नाम है सोशल Justice, और ये जो है बहुत सारे, अ, डिफरेंट थियरीज हैं सोशल Justice को, उसको, उसका ओवरव्यू देते हैं। So what are the, uh, key books on Justice? अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा था the spirit of levelling by Michael Walzer 1981, the measures of Equality by L Alan Gewirth 1990, Justice and politics of difference by Iris Marion Young, very very important, the philosophical foundation of modern equalitarianism by Gerald Cohen, important, Justice as fairness, a moral, moral argument for social Democracy by Michael Walzer 1983, A Theory of Justice by John Rawls 1971, Injustice, Why Social Exclusion Ma- Matters by Nancy Fraser 2008, The Idea of Justice by Amartya Sen 2009, again very important. Justice by Simon Blackburn 2010 and Why Justice Matters by Simon Blackburn 2013. So these are some very important book. Then comes आपकी Rights. तो Rights को भी हम दो टाइप में कैटेगराइज करते हैं। सबसे पहला है नेचुरल Rights. नेचुरल Rights का मतलब ये होता है कि ये राइट आपको किसी स्टेट या किसी लॉ ने नहीं दिए, ये आपकी इनहेरेंट राइट है जो कि सारे ह्यूमन बींग्स के पास होती है। तो what is those right? Right to life, liberty and property, और इन्हीं Rights की बात जो है जॉन लॉके करते हैं। ओके, लीगल Rights ये क्या है? लीगल का मतलब होता है कि जो क्रिएटेड बाय द लॉ यानी एनफोर्स्ड बाय द लॉ, ठीक है। So what are the examples of legal rights? Right to fair trial, right to freedom of speech, right to vote, etcetera. Now what are the different perspectives on rights? Again liberalism, जैसे हमने बोला था कि इंडिविजुअल्स पे ज्यादा फोकस करेंगे तो इंडिविजुअल्स हैव नेचुरल Rights और ये जो है गवर्नमेंट इंटरफेरेंस से क्या होना चाहिए, प्रोटेक्टेड होने चाहिए। कम्युनिटेरियनिज्म ये बोलते हैं कि भाई Rights को बैलेंस करना चाहिए, जो सोसाइटी की जो इंपॉर्टेंट वैल्यूज हैं, ऑर्डर्स हैं, ट्रेडिशन है, एक्सेट्रा। सोशलिज्म क्या बिलीव करते हैं कि भाई गवर्नमेंट का रोल होना चाहिए ताकि सबको जो है बेसिक राइट का एक्सेस हो, जैसे कि right to health care and education, okay, welfare state sort of thing. Now who are the key scholars on rights? Again John Locke, हमने बताया था टू ट्रीटाइज ऑन गवर्नमेंट, जब भी बात आएगी आपको याद रखना है because he is talking about natural rights to life and he is also talking about liberty and property. Then again, uh, Rousseau, इनका जो वर्क है द सोशल कॉन्ट्रैक्ट, तो ये क्या बोलते हैं कि ये अपने फ्रीडम को सरेंडर करना चाहिए ताकि इनके Rights और इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके। थॉमस पेन, इनके बुक का नाम, इनके बुक का नाम था द कॉमन सेंस, और एक तरीके से इन्होंने क्या बोला था, नेचुरल Rights Democracy की बात करते हुए इन्होंने बोला था कि अमेरिकन कॉलोनीज को ब्रिटिश रूल से हमें क्या करना चाहिए, इंडिपेंडेंस दे देनी चाहिए। Now what are the key books on rights? Remember these are not the only books, according to me these are some very important books जो कि आपके प्रीवियस ईयर पेपर में भी आए हैं, आगे भी आ सकते हैं। So these are very very important. आपके पास और बुक्स हैं तो प्लीज आपने जो याद किया है या फिर आपको लगता है और बुक्स ऐड होनी चाहिए, आप उनको कमेंट में, अ, कमेंट में लिख सकते हो, सो that कि आप जब भी इसको रिवाइज करो तो आपको वो कमेंट के थ्रू भी याद रहे। So two treatises of government by two treatises of government by John Locke, again 1689, याद हो गया होगा अभी तक। Common Sense by Thomas Paine 1776, The Social Contract by Rousseau 1762, A Theory of Justice by John Rawls, very important, 1971, The Right to Private Property by Murray, uh, रॉथबर्ड और मरे 1962, रॉथबर्ड। Then comes आपके Democracy. So what are the key characteristics of Democracy, ये क्वेश्चन आ सकता है, आपको याद रखना है। सबसे पहले पॉपुलर सॉवरेनिटी। तो पॉपुलर सॉवरेनिटी का क्या मतलब होता है कि जो Power जो डिराइव हो रही है ना, वो सुप्रीम सोर्स ऑफ Power कौन है, पीपुल है। ओके, सो that is आपके पॉपुलर सॉवरेनिटी। Equality, इसका मतलब होता है कि under the law everyone has, everyone is equal. Individual liberty, सबके पास, अ, उनके Liberty है, whether it is to right freedom of speech, assembly and association. Rule of law, यानी सबको जो है, अ, सबके क्या होंगे, लॉज जो होंगे सारे सिटीजन्स पर इक्वली अप्लाई होंगे, including those who are in the Power. Accountability, इसका मतलब होता है कि जो इलेक्टेड ऑफिशियल्स है वो, अ, जो लोग हैं उनके थ्रू, अ, उनके लिए अकाउंटेबल है अपने एक्शंस को लेकर। Now what are the types of Democracy? सबसे पहले आपका डायरेक्ट Democracy, इसका क्या मतलब होता है कि जो भी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है उसमें क्या करते हैं, सिटीजन्स डायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं। Then comes आपका रिप्रेजेंटेटिव Democracy, तो इसमें क्या करते हैं, सिटीजन्स कुछ लोगों को इलेक्ट करते हैं और वो जो है उनके बिहाफ पर डिसीजन लेते हैं। जैसे कि हम प्राइम मिनिस्टर को इलेक्ट करते हैं, जैसे कि हम प्रेसिडेंट को इलेक्ट करते हैं। सो हमारे यहाँ क्या है, रिप्रेजेंटेटिव Democracy है। Now who are the key scholars on Democracy? सबसे पहले आपके जे एस मिल, इनकी जो वर्क है ऑन Liberty, ये एक तरीके से बोलते हैं कि इंडिविजुअल को greatest possible amount of Liberty होनी चाहिए, ठीक है। And he was the founder of, uh, एक तरीके से आपके यूटिलिटेरियनिज्म। रॉबर्ट डहाल, इनकी जो बुक है उनका नाम है ऑन Democracy, और एक तरीके से ये बोलते हैं कि जो Democracy एक ऐसा सिस्टम है गवर्नमेंट का जो पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को क्या करता है, एक तरीके से मैक्सिमाइज करता है और लोगों को peaceful resolution of conflict provide करता है। Amartya Sen in his book the idea of Justice ये बोलते हैं कि Democracy जो है वो सोशल Justice को अचीव करने के लिए बहुत ज़्यादा एसेंशियल है। So what are the key books on Democracy? देखिए सारी बुक्स रिपीट होगी यहाँ पे। The Second Treatise on Government by John Locke 1689, Democracy in America by Alexis de Tocqueville 1835, very very important for you. The Social Contract by J. Rousseau 1762, On Liberty J.S. Mill, On Democracy 1996 Robert Dahl, The Idea of Justice 2009 Amartya Sen. Now next comes आपका Power. सो Power क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि हम किस तरीके से दूसरों की, मतलब बिहेवियर को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, दैट इज आपका Power. लेकिन अथॉरिटी क्या होती है? अथॉरिटी का मतलब होता है कि जो हमारी Power है ना, वो लोग रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, because if they are looking कि ये बंदा जो है वो इन्फ्लुएंस कर देता है तो इसके पास ये अथॉरिटी है। For example the authority of district magistrate, okay, so that is आपकी authority, the authority of prime minister, okay. Key scholars on power कौन कौन है? सबसे पहले आपके मैक्स वेबर, इनकी बुक का नाम था इकोनॉमी एंड सोसाइटी 1922। इन्होंने three part typology of power develop करी थी। ये याद रखना है आपको, three part typology of power किसने डेवलप करी थी? मैक्स वेबर ने डेवलप करी थी। और वो three part typology of power कौन से हैं? Traditional, legal, rational and charismatic. इस क्वेश्चन को तीन चार तरीके से अलग-अलग वे में पूछा जा सकता है, जैसे कि, अ, दे देंगे कि कौन से, अ, थ्री टाइपोलॉजी ऑफ Power में कौन से मैक्स वेबर ने नहीं दिया था, एक क्वेश्चन ये आ सकता है। तो ट्रेडिशनल, लीगल, रैशनल, कैरिस्मेटिक और उसके साथ एक और ऑप्शन दे देंगे and then you will have to choose. एक तरीका ये हो सकता है। प्लस एक ये बोल सकते हैं कि कितने part of typology of power उन्होंने दी थी, उनकी किस बुक में, यानी इकोनॉमी एंड सोसाइटी में, अ, उन्होंने जो है थ्री टाइपोलॉजी ऑफ Power दी थी, या फिर सीधे पूछा जा सकता है आपको कि three type part of typology of power किसने डेवलप करी थी, वो थे आपके Max Weber. So very very important. I hope आपको याद हो गया होगा, traditional, legal, rational and charismatic. Then comes Michel Foucault. So इनकी जो बुक है in his work discipline and punish the birth of prison, जो कि 1975 में पब्लिश हुई थी। एक तरीके से ये बोलते हैं कि Power का मतलब सिर्फ डोमिनेशन नहीं है बल्कि नॉलेज भी है एंड डिसिप्लिन है। तो एक तरीके से नॉलेज को भी ये Power मानते हैं माइकल फूकल और फूको, और he is the founders of, या फिर ऐसे बोल सकते हैं one of the founders of critical theory. Now what are the key books on power? तो हम कैसे भूल सकते हैं, the Prince by Niccolo Machiavelli 1513, politics power and society by Harold D Lasswell 1950, very important, the power elite by C Wright Mills 1956, the origins of totalitarianism by Hannah Arendt 1951, Who Governs the Democracy and Power in an American Society 1961, After Virtue by Alasdair MacIntyre 1981, Discipline and Punish the Birth of the Prison by Michel Foucault 1975, The Structure of Scientific Revolution by Thomas Kuhn, The Power of Images Studies in Critical Society Sociology by Pierre Bourdieu 1981, Power by Steven Lukes, ये है आपके 2005 में पब्लिश हुई थी। These are very very important books on power जो कि आपको रिमेम्बर या फिर याद रखनी है, ठीक है।
Who governs, एक I think इसमें मैंने दिया नहीं, Who Governs Democracy and Power in an American City, it was by Robert Dahl. तो इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। Who governs किसकी बुक का नाम है? रॉबर्ट डहल, 1961 में पब्लिश हुई थी। Citizenship, what is citizenship? तो किसी भी कंट्री में आप एक तरीके से लीगली अगर रिकॉग्नाइज हो और आप अपनी Rights एंड ड्यूटीज को उस मेंबरशिप के थ्रू परफॉर्म कर पा रहे हो तो that is known as आप Citizenship. तो वो जो है आप उस, अ, कंट्री के या फिर उस टेरिटरी के क्या हो जाते हो, सिटीजन कहलाने लगते हो। Who are the key scholars on citizenship? सबसे पहले टी एच मार्शल, इन्होंने जो है एक concept डेवलप किया था जिसका नाम है सोशल Citizenship, और इन्होंने आर्ग्यू किया था कि जो Citizenship है वो केवल सिविल और पॉलिटिकल राइट को इनकम्पास नहीं करता है बल्कि सोशल और इकोनॉमिक Rights को भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। हैना एरेंट, तो इन्होंने बोला था कि जो सिटीजन्स हैं उनके पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पॉलिटिकल लाइफ में ऑफ their communities उसमें क्या करें, एक्टिवली पार्टिसिपेट करें, यानी एक्टिव पार्टिसिपेशन की बात करती हैं। आइरिस मेरियन यंग ये बोलते हैं कि Citizenship जो है वो इंक्लूसिव होता है, सारे इंडिविजुअल्स के पास होता है, ठीक है, और ये जो है किसी के बैकग्राउंड या सोशल स्टेटस से रिलेटेड नहीं है, यानी every citizen should have, every citizenship should be inclusive and accessible. Okay, and what are the important books on citizenship? Citizenship and Social Class by T.H. Marshall, 1950, very important. The Origins of Totalitarianism by Hannah Arendt, 1951. Justice and Politics of Difference by Iris Marion Young, 1990. Cosmopolitan Citizenship by Kwame Anthony Appiah, 2006. I mostly I think this is related to sociology, but it will come under politicalscience as well. Citizenship After Empire by Chandran Kukathas, 2008. So these were some very important books for आपके Citizenship. So that was all from my side. I hope you liked this lecture. If you want more such lectures, so you can comment down below ताकि हमारा रिवीजन हो जाए, as we are not even left with 10 days. Okay, so thank you and take care, all the very best.